हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपके अपने YouTube channel Grow Up Traders पर। फ्रेंड्स, इस वीडियो हम एनालाइज करेंगे nifty bank nifty कल कैसा परफॉर्म कर सकती है और आज जो परफॉर्मेंस दी है बिल्कुल जैकपॉट एक्सपायरी हुई फ्रेंड, जैकपॉट। तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि आपका प्रॉफिट हुआ या नहीं, क्योंकि मुझे तो नहीं लगता कि आज किसी का लॉस हुआ होगा, क्योंकि सारी चीज़ें कल मैंने आपको अपने एनालिसिस में बताई थी। और अगर आपने एनालिसिस नहीं देखा है तो फिर से आप जाकर देखो कि मैंने आपको क्या-क्या लेवल्स बताए थे और किस लेवल के बाद बड़ा फॉल आ सकता है, सारी चीज़ें मैंने आपको बताई थी। तो देखिए तो मार्केट ने बिल्कुल वैसा ही बिहेव किया है। तो काफ़ी अच्छा दिन रहा फ्रेंड, एक्सपायरी का दिन आज तो जैकपॉट हो गया। तो देखिए जो मैंने आपको लेवल्स बताए थे, अगर आपने कल का एनालिसिस नहीं देखा है तो चलिए मैं आपको एक बार फिर से दिखाती हूँ कि मैंने आपको अपने एनालिसिस में क्या बताया था। तो फ्रेंड ध्यान से सुनना।
फिफ्टी ई एम ए के नीचे अगर क्लोजिंग मिल जाती है फिफ्टी मिनट के टाइम फ्रेम पर, प्लस ये हमारा इंपॉर्टेंट लेवल है, ठीक है, इसको ध्यान रखिएगा। ये हमारे पास इंपॉर्टेंट लेवल है, इंपॉर्टेंट जोन है। इसके नीचे क्लोजिंग मिलेगी प्लस ये फिफ्टी ई एम ए के नीचे क्लोजिंग मिलेगी तो एक बड़ा फॉल हमें देखने को मिल सकता है।
सो फ्रेंड्स सुना आपने, मैंने आपको क्या बोल, क्या बोला था कि लेवल के नीचे प्लस 50 ईएमए के नीचे क्लोजिंग मिल जाएगी, क्लोजिंग मिल जाएगी तो एक बड़ा फॉल हमें देखने को मिल सकता है। तो देखिए मार्केट ने बिल्कुल एग्जैक्ट वैसे ही बिहेव किया है। तो देखिए मार्केट गैप डाउन ओपन हुआ, ठीक है, गैप डाउन ओपन हुआ, सपोर्ट कहाँ पर लिया, जो मैंने आपको लेवल्स बताया था। यहाँ से सपोर्ट लेने के बाद इसने अपसाइड का मूव दिया, रिजेक्शन फेस किया और मैंने आपको बताया था कि 44,100 का जो लेवल है ये इंपॉर्टेंट लेवल है, यानी कि ये हमारे लिए एक साइडवेज एरिया है, रिस्की एरिया है। अगर फिर भी आप ट्रेड को प्लान करते हैं तो 100 के आसपास का आप यहाँ पर टारगेट देख सकते हैं, ठीक है। तो देखिए यहाँ से अप गया, रिजेक्शन फेस किया। यहाँ पर अगर हम कैंडल देखें तो देखिए यहाँ पर ये कौन सी कैंडल है, न्यूट्रल कैंडल है। यहाँ से रिजेक्शन फेस करने के बाद इसने डाउन साइड का मूव दिया, यानी कि थोड़ा सा यहाँ पर कंसोलिडेट किया। उसके बाद फिर से अगर इस कैंडल को देखें 15 मिनट के टाइम फ्रेम पर, मैंने आपको बताया था कि 15 मिनट के टाइम फ्रेम पर लेवल के नीचे क्लोजिंग मिले प्लस 50 ईएमए के नीचे क्लोजिंग मिलेगी, तब हम डाउन साइड का यहाँ पर ट्रेड देख सकते हैं। तो देखिए इस कैंडल ने क्लोजिंग करी 50 ईएमए के नीचे, ठीक है, प्लस ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट सपोर्ट का लेवल था 43,980 का लेवल। इस कैंडल ने 50 के, 50 के नीचे क्लोजिंग करी और इस कैंडल को देखें, इस कैंडल ने कहाँ पर क्लोजिंग करी, 43,980 के नीचे। तो यहाँ पर जो ट्रेड था वो हमारा यहाँ पर लेवल कंफर्म हो गया और लेवल टू लेवल हमने यहाँ पर वर्क किया है। तो फर्स्ट टारगेट यहाँ पर इस लेवल तक था 43,000, 43,900 का लेवल। नेक्स्ट टारगेट मैंने आपको बताया था 43,850 का लेवल, इस लेवल तक हमें टारगेट मिला। उसके बाद मार्केट ने कुछ टाइम यहाँ पर देखिए डाउन तो आया, इस लेवल तक डाउन आया 43,800 के आसपास, यहाँ पर कंसोलिडेट किया, अब गया फिर से यहाँ पर एक बड़ा फॉल हमें देखने को मिला फ्रेंड, बड़ा फॉल। तो यहाँ पर देखिए कितना बड़ा फॉल हमें ये देखने को मिला 43,396 के लेवल तक।
तो ये इंपॉर्टेंट सपोर्ट था। तो फ्रेंड देखिए ये इंपॉर्टेंट सपोर्ट था और मैंने, अगर आप डेली एनालिसिस देखते हैं तो सारी चीज़ें मैं आपको बताती हूँ। तो देखिए ये इंपॉर्टेंट सपोर्ट था हमारे लिए, ठीक है। फिर से मैं यहाँ पर लाइन को ड्रॉ कर देती हूँ। तो इम्पोर्टेंट जो हमारे लिए सपोर्ट है, अगर अभी भी देखें तो यहाँ पर इसने इस सपोर्ट के पास ही जो है यहाँ पर क्लोजिंग करी है, ठीक है। तो ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट सपोर्ट है क्योंकि यहाँ से बड़ी बाइंग आई हुई है और अब यहाँ पर फॉल आ चुका है और क्लोजिंग जो हमें मिली है वो इसी लेवल के आसपास मिली है, ठीक है। तो अब अगर कल, कल के लिए किस तरह से मार्केट बिहेव कर सकता है, तो देखिए ये इंपॉर्टेंट सपोर्ट हो गया हमारे लिए, ठीक है। और इंपॉर्टेंट जो रेजिस्टेंस है, रेजिस्टेंस हम यहाँ पर देख लेते हैं, जो इंपॉर्टेंट यहाँ पर रेजिस्टेंस है, एक हमारे पास ये लेवल होगा इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस के लिए, क्योंकि यहाँ पर देखिए सपोर्ट लिया हुआ है, ठीक है। यहाँ पर सपोर्ट लिया हुआ है, यहाँ पर देखिए सपोर्ट लिया हुआ है, ठीक है। तो ये हमारे लिए क्या है, इंपॉर्टेंट सपोर्ट है। जो नेक्स्ट लेवल होगा, फिर नेक्स्ट टारगेट हम यहाँ पर इस लेवल तक भी देख सकते हैं। यहाँ पर ये लेवल, लेवल होगा हमारा 43,753 का लेवल। तो इन लेवल्स को ध्यान रखिएगा। अब अगर हम बात करें अपसाइड के लिए, तो देखिए मार्केट अगर यहाँ पर ओपन हो जाता है, ठीक है, अगर यहाँ पर ओपन हो जाता है, ओपन होने के बाद अगर इस लेवल पर ओपन होता है, ओपन होने के बाद अपसाइड तरफ को मूव करता है, तो ध्यान रखिएगा यहाँ पर ये सपोर्ट है, तो यहाँ से सपोर्ट ले सकता है। तो यहाँ पर अगर ये मूव करता है, अगर यहाँ पर कोई आपको हैमर कैंडल मिल जाती है तो अपसाइड का आप ट्रेड प्लान कर सकते हैं। लेकिन, लेकिन फ्रेंड ध्यान रखिएगा आपको यहाँ पर प्राइस एक्शन देखना है। जब हमें कोई प्राइस एक्शन मिलेगा अपसाइड के लिए तब हम अपसाइड का ट्रेड प्लान करेंगे। प्लस यहाँ पर क्वांटिटी हम छोटी लेंगे और प्रॉपर स्टॉप लॉस के साथ में हम अपसाइड का ट्रेड प्लान करेंगे, ठीक है। अगर यहाँ से सपोर्ट बनाता है, सपोर्ट बना के अगर ये डाउन साइड मूव करता है तब हम फिर से डाउन साइड का ट्रेड यहाँ पर प्लान कर सकते हैं। तो देखिए अभी क्या है, यहाँ पर इस लेवल के पास में क्लोजिंग मिली है, तो डाउन साइड यहाँ पर अगर डाउन आता है तो एक छोटा सा यहाँ पर ये हर्डल है, यहाँ पर देख लेते हैं हम। तो यहाँ पर ये निकल कर आ रहा है पॉइंट 43,319 का लेवल, क्योंकि यहाँ पर देखें तो यहाँ से रिजेक्शन फेस किया, डाउन आया, ठीक है। रिजेक्शन फेस किया, यहाँ पर डाउन आया, अप गया, यहाँ से सपोर्ट बनाया, फिर से अप गया, यहाँ पर आया, फिर से इसी के आसपास से सपोर्ट बनाया, तो ये हमारे लिए सपोर्ट एरिया हो गया। इसे ध्यान रखिएगा सपोर्ट एरिया। अब इतने बड़े फॉल के बाद हो सकता है कि मार्केट यहाँ पर डाउन आए और 43,320 के आसपास से फिर से सपोर्ट बनाए, ठीक है, फिर से सपोर्ट बनाए, कुछ इस तरह से सपोर्ट बना के फिर से ये अपसाइड की तरफ को मूव कर सकता है। तो इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पर डाउन आता है, अगर इसके नीचे निकलता है, क्लोजिंग मिलती है, तो डाउन साइड हमें जो टारगेट देखने को मिलेंगे, डाउन साइड फिर हम फिर से हमें एक बड़ा फॉल देखने को मिल सकता है फ्रेंड। तो देखिए यहाँ पर नेक्स्ट जो टारगेट होगा इस लेवल तक टारगेट हम देख सकते हैं। लेवल होगा हमारा 43,177 के आसपास का लेवल। ये हमारे लिए डाउन साइड का यहाँ पर लेवल होगा। अगर ये ब्रेक होता है तो डाउन साइड यहाँ पर हमारे पास ये लेवल होगा।
Forty three thousand one hundred seventy seven के आसपास का लेवल। अब इतने बड़े फॉल के बाद देखिए फ्रेंड, आपको थोड़ा सा वेट करना है, क्योंकि अगर हम पंद्रह मिनट पे देख रहे हैं तो हमें स्टॉप लॉस कहीं नहीं दिखाई दे रहा है, ठीक है। इतने बड़े फॉल के बाद लगातार यहाँ पर रेड कैंडल बनी है, तो आपको थोड़ा सा वेट करना है, प्राइस एक्शन बने या फिर यहाँ पर एक छोटा सा रिटेस्ट करे, यानी कि जैसे डाउन आया है रिटेस्ट करे, उसका डाउन आता है तब हम डाउन साइड का ट्रेड प्लान करेंगे, या फिर अप साइड का। अप साइड तो बहुत ज़्यादा रिस्की होगा, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। अप साइड के लिए तो छोटी क्वांटिटी, क्योंकि अब जो ट्रेंड है वो हमें यहाँ पर निगेटिव मिल चुका है, ठीक है। अब अगर हम बात करें अप साइड के लिए तो देखिए अगर यहाँ पर ओपन हो जाता है अप साइड, अगर यहाँ ओपन होता है, ओपन होने के बाद मूव करता है अप साइड, तो यहाँ से रिजेक्शन हो सकता है, यहाँ से रिजेक्शन फेस करे फिर से डाउन साइड का मूव दे सकता है। तो ये हमारे लिए यहाँ पर एरिया ये जो है ये वॉलेटाइल एरिया है, इसे ध्यान रखिएगा। ये एरिया क्या है, वॉलेटाइल एरिया है। इसके अंदर मार्केट अगर इस लेवल को ब्रेक नहीं करेगा, यहाँ से अप साइड यहाँ से डाउन साइड, तो इसके अंदर वॉलेटाइल रह सकता है, ठीक है, यानी कि अप डाउन, क्योंकि काफ़ी बड़ी रेंज है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर सपोर्ट बनाया हुआ था। तो ये इन लेवल्स को ध्यान रखिएगा। अप साइड यहाँ पर इसके ऊपर क्लोजिंग मिलेगी तब हम अप साइड का ट्रेड प्लान करेंगे इस लेवल पर, ठीक है। अप साइड यहाँ पर इस लेवल पर forty three thousand seven hundred fifty का लेवल हमें दिखा सकता है अप साइड में। तो ये हमारे यहाँ पर अप साइड के टारगेट हो गए, और यहाँ से ये नेक्स्ट लेवल, तो ये हमारे अप साइड के टारगेट हो गए फ्रेंड। और डाउन साइड से हमारे पास यहाँ पर ये लेवल्स हैं, यहाँ पर ये लेवल। तो इन लेवल्स को फ्रेंड ध्यान रखिएगा, और जो सारी चीज़ें मैं आपको बताती हूँ उन चीज़ों को बिल्कुल ध्यान से सुना करिए। और प्लस bank nifty के जो कंपोनेंट्स हैं उन्हें भी देखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। तो देखते हैं मार्केट कहाँ पर ओपन होगा, कितने पॉइंट से गैप अप या गैप डाउन ओपन होता है। तो देखिए गैप अप या गैप डाउन ओपन हो तो आपको थोड़ा सा वेट करना है, वेट करना है प्राइस एक्शन बनने का। अगर गैप अप ओपन होता है तो तब भी आपको वेट करना है कि वो किस लेवल पर ओपन हो रहा है। अगर गैप डाउन ओपन होता है ये भी आपको देखना है किस लेवल पर ओपन हो रहा है, ठीक है, कि वो लेवल सपोर्ट का है या फिर रेजिस्टेंस का लेवल है। सारी चीज़ें देखने के बाद ही हम जो है किसी भी ट्रेड को प्लान करते हैं पूरे लॉजिक के साथ में। और अप साइड अभी भी मैं कह रही हूँ थोड़ा सा रिस्की है, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। चलिए अब हम देख लेते हैं bank nifty के कंपोनेंट्स को। सो फ्रेंड यहाँ पर हम बात करें एच बैंक की, तो जैसे, जैसे कि मैंने आपको बताया हुआ है कि एच बैंक का बिहेवियर किस तरह से चल रहा था। अप जाता था, कुछ देर रुकता था, फिर से फॉल आता था, गैप अप ओपन हुआ, कुछ देर यहाँ पर रुका, फिर से फॉल, ठीक है। तो आज यहाँ पर क्या हुआ, पिछले लगातार यानी कि तीन दिनों से एच डी बैंक का मूव कुछ इसी तरह से था। आज भी यहाँ पर क्या किया, यहाँ पर गैप डाउन ओपन हुआ, गैप डाउन ओपन होने के बाद इसने अब अब गया, रिजेक्शन फेस किया। अगर हम देखें यहाँ पर कुछ टाइम स्पेंड किया, फिर से यहाँ पर फॉल हमें देखने को मिला। फॉल हमें जो देखने को मिला यहाँ पर देखिए, प्लस ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट लेवल था क्योंकि यहाँ से रेजिस्टेंस को फेस किया हुआ था, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट लेवल था, इसके नीचे क्लोजिंग मिली, प्लस यहाँ पर फिफ्टी ई एम ए के नीचे क्लोजिंग मिली, ठीक है। तो यहाँ पर हमें डाउन साइड का जो ट्रेड था हमारा कंफर्म हो गया। मैंने तो खैर यहाँ पर कैप्चर कर लिया था क्योंकि यहाँ पर डोजी बनाया था, प्लस इसका बिहेवियर जो था वो कंटिन्यू था, ठीक है। डोजी के ऊपर का स्टॉप लॉस और डोजी के नीचे का यहाँ पर एंट्री, ठीक है। तो यहाँ पर हमने ये यहाँ पर इस लेवल तक हमारा टारगेट था, ये डन हो गया, यानी क्लोजिंग भी मिल गई फिफ्टी ई एम ए के नीचे, और भी ज़्यादा यहाँ पर कंफर्मेशन मिल गई डाउन साइड के लिए। तो बहुत अच्छा मूवमेंट यहाँ पर हमें देखने को मिला प्राइस एक्शन बनाते हुए एच डी एफ सी बैंक में। अब कल किस तरह से यहाँ पर मूव कर सकता है ये, तो चलिए मैं यहाँ पर बता देती हूँ। तो जो इसने यहाँ पर क्लोजिंग करी है, चलिए मैं यहाँ पर, यहाँ पर ये हमारे पास इंपॉर्टेंट लेवल होगा, यहाँ से ये लेवल, ठीक है, जहाँ से इसने सपोर्ट लिया हुआ है। तो देखिए फ्रेंड, ये हमारे लिए यहाँ पर एच डी एफ सी बैंक में क्या है, रेजिस्टेंस है अप साइड से सिक्सटीन हंड्रेड फोर्टी का लेवल और डाउन साइड से सिक्सटीन हंड्रेड ट्वेंटी सेवन का लेवल। अगर यहाँ पर ओपन, अभी क्या है, यहाँ पर सपोर्ट लिया हुआ है, अगर ओपन होता है अप साइड मूव करता है कुछ इस तरह से, अप साइड मूव करता है, यहाँ से रिजेक्शन फेस कर सकता है, फिर से डाउन साइड का मूव दिखा सकता है। तो इस तरह से यहाँ पर मूवमेंट H D F C bank कर सकता है। और ध्यान रखिए इसका जो प्राइस एक्शन है वो क्या है, डाउन है, ठीक है। वैसे तो सारे के सारे बैंक जो हैं वो डाउन है। तो यहाँ पर इसने क्या किया, सपोर्ट बनाया हुआ है। अगर कल यहाँ पर ओपन हो जाता है, अगर यहाँ पर ओपन होता है, कुछ टाइम स्पेंड करता है, अगर फिर से यहाँ पर सपोर्ट बना रहा है तो अप साइड का ट्रेड आप प्लान कर सकते हैं इस लेवल पर। अगर गैप अप ओपन हो जाता है, अगर यहाँ से कोई रिजेक्शन कैंडल मिल रही है, अगर रिजेक्शन मिल रहा है तो फिर से डाउन साइड का फॉल हमें इस लेवल तक दिखा सकता है सिक्सटीन हंड्रेड ट्वेंटी सेवन के लेवल पर, ठीक है। अब यहाँ पर अगर ओपन होने के बाद इस लेवल के नीचे क्लोजिंग मिले, इस लेवल के नीचे यानी सिक्सटीन हंड्रेड ट्वेंटी सेवन के नीचे क्लोजिंग मिलता है तो जो टारगेट होगा हमारा, तो नेक्स्ट टारगेट यहाँ पर हम फिर देख सकते हैं, जो यहाँ पर लेवल है ये, तो नेक्स्ट टारगेट यहाँ पर सिक्सटीन हंड्रेड ट्वेंटी वन का लेवल, sixteen hundred twenty one point seventy five का लेवल, ठीक है, क्योंकि यहाँ से फॉल आया, यहाँ से सपोर्ट ले लिया, ठीक है। तो ये हमारे लिए नेक्स्ट सपोर्ट का लेवल है सिक्सटीन हंड्रेड ट्वेंटी वन का लेवल, तो इसे ध्यान रखिएगा। अब हम बात करें यहाँ पर एस बी आई की, तो देखिए एस बी आई ने किस तरह से मूवमेंट दिया है यहाँ पर, यहाँ पर फिर से हमें फॉल देखने को मिला, ये लेवल था हमारा, ठीक है, इसके नीचे क्लोजिंग मिली plus fifty E M A, fifty E M A के नीचे क्लोजिंग फ्रेंड, सपोर्ट के नीचे सपोर्ट का ये लेवल, फॉल यहाँ पर मिला, क्लोजिंग फिफ्टी ई एम ए के नीचे मिली, और फिर यहाँ पर अगर हम देखें तो इसने प्राइस एक्शन बनाते हुए फिर से यहाँ पर डाउन साइड का मूव दिया है, ठीक है। तो अभी ट्रेंड क्या है इसका, डाउन है। अब कल हम किस तरह से यहाँ पर ट्रेड को प्लान कर सकते हैं, तो देखिए डाउन साइड जो इंपॉर्टेंट लेवल्स है, सबसे पहले यहाँ पर लेवल्स लगा देती हूँ, इसे रिमूव कर देती हूँ। तो जो नेक्स्ट यहाँ पर हमारे पास लेवल्स हैं, तो ये यहाँ पर सपोर्ट लिया हुआ है, तो ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट लेवल होगा, ठीक है, जहाँ पर सपोर्ट लिया हुआ है, क्योंकि यहाँ पर देखें तो यहाँ से रिजेक्शन को फेस किया था, डाउन आया था। अब यहाँ पर ये बहुत ज़्यादा कंसोलिडेशन एरिया है, यानी बहुत ज़्यादा यहाँ पर टाइम स्पेंड किया हुआ है, तो यहाँ पर इसी तरह से फिर से मूव कर सकता है। तो अगर इसके अंदर आप ट्रेड को अवॉइड कर सके तो काफ़ी अच्छा होगा। आप साइड हम यहाँ पर इस लेवल के ऊपर देखेंगे, यहाँ पर जो लेवल है इसे हम देख लें यहाँ पर ये लेवल 618 के ऊपर, ठीक है, 618 के ऊपर यहाँ पर क्लोजिंग मिलेगी तब हम अपसाइड का ट्रेड यहाँ पर प्लान करेंगे। तो अपसाइड जो हमारे पास टारगेट होंगे तो फिर ये हमारा यहाँ पर टारगेट होगा। अगर डाउन आता है, अभी क्या है डाउन है, लेकिन अगर यहाँ पर सपोर्ट बनाता है अपसाइड मूव करता है, ध्यान रखिएगा, अगर मूव करता है अपसाइड तो फिर से यहाँ पर 618 का लेवल, अगर अप जाके रिजेक्शन फेस करता है तो फिर से यहाँ पर डाउन साइड का ये लेवल, इसके ऊपर निकलेगा क्लोजिंग मिलेगी तो अप साइड यहाँ पर फिर से हमें 621 का लेवल दिखा सकता है अप साइड, लेकिन ई एम ए को ध्यान रखिएगा, ठीक है, क्योंकि अगर अप जाता है तो 50 ई एम ए से रिजेक्शन फेस कर सकता है। तो अगर डाउन आता है इसके नीचे क्लोजिंग मिलेगी सिक्स हंड्रेड फोर्टीन के नीचे, ठीक है, 614 के नीचे क्लोजिंग मिलेगी तब हम यहाँ पर डाउन साइड का ट्रेड प्लान कर सकते हैं। तो जो टारगेट होगा यहाँ पर नेक्स्ट टारगेट हम कहीं ना कहीं इस लेवल तक देख सकते हैं। लेवल होगा हमारा 611 के आसपास का लेवल, क्योंकि यहाँ पर सपोर्ट बनाया हुआ है, ठीक है, तो इस लेवल तक टारगेट हमें दिखा सकता है एस बी आई। बात करें यहाँ पर आई सी आई की, तो देखिए आई सी आई ऑलरेडी जो है अपने डाउन ट्रेंड में है और ये इसका जो प्राइस वो यहाँ पर ये जो पैटर्न बना हुआ है bearish flag and bearish flag pattern, तो देख सकते हैं किस तरह से यहाँ पर मूवमेंट हमें देखने को मिल रहा है, ठीक है। तो अभी फ़िलहाल हम इन्हें अब रिमूव कर देते हैं, इनकी ज़रूरत नहीं है। नए लेवल हम यहाँ पर निकाल लेते हैं। तो नया लेवल यहाँ पर ये हमारे लिए रेजिस्टेंस हो गया और ये हमारे लिए यहाँ पर सपोर्ट का लेवल हो गया, ठीक है। और ये थोड़ा सा एरिया हमारे लिए यहाँ पर रिस्की एरिया है, यहाँ पर ये, तो ध्यान रखिएगा अभी यहाँ पर क्लोजिंग मिली है, ठीक है, डाउन साइड का अब हमें यहाँ पर आईसीआई में भी डाउन साइड का ही ट्रेड प्लान करना है, ठीक है, क्योंकि ऑलरेडी यहाँ डाउन चल रहा है। तो यहाँ से अगर मूव करता है डाउन साइड 905 के नीचे क्लोजिंग मिलती है तो जो नेक्स्ट टारगेट होगा यहाँ पर हम टारगेट देख लेते हैं। तो जो नेक्स्ट टारगेट यहाँ पर निकल कर आ रहा है फ्रेंड, वो है यहाँ पर नेक्स्ट टारगेट है 900 के आसपास का लेवल, तो इस लेवल तक टारगेट हमें दिखा सकता है आईसीआई बैंक, ठीक है। आईसीआई बैंक में हमें ये टारगेट देखने को मिल सकता है डाउन साइड में। अब यहाँ पर फॉल लगातार अगर देखें तो रेड कैंडल बनी हुई है, अगर यहाँ पर ग्रीन एक कैंडल मिल जाती है, अगर आपको स्टॉप लॉस मिल जाता है, यानी कि यहाँ पर अगर स्विंग मिलता है, अगर यहाँ पर मार्केट अभी जैसे डाउन आया, एक यहाँ पर रिटेस्ट करे उसके बाद डाउन आता है, तो फिर यहाँ पर डाउन साइड इस लेवल तक टारगेट हमें दिखा सकता है, ठीक है। अगर यहाँ पर ओपन होता है 905 के लेवल पर यहाँ ओपन होता है, अगर यहाँ पर सपोर्ट बनाता है तो हम अप साइड का ट्रेड प्लान कर सकते हैं इस लेवल तक, लेकिन आपको यहाँ पर क्वांटिटी छोटी रखनी है, ठीक है फ्रेंड्स। तो चलिए हम देख लेते हैं यहाँ पर एक्सिस बैंक को एक बार। तो एक्सिस बैंक के लिए जो इंपॉर्टेंट लेवल्स हैं, तो यहाँ पर पहले से हम रिमूव कर देते हैं। रिमूव करने के बाद यहाँ पर हम लेवल्स को निकाल लेते हैं। तो यहाँ पर सपोर्ट लिया हुआ है इसने, ठीक है। और नेक्स्ट जो हमारे पास इंपॉर्टेंट लेवल्स है यहाँ पर ये लेवल्स है।
अभी क्या है यहाँ पर क्लोजिंग इसने कहाँ पर करी, 936 के लेवल पर। हमें अपसाइड का ट्रेड कब प्लान करना है तो ध्यान रखिएगा, अपसाइड हम यहाँ पर जो ट्रेड प्लान करेंगे, ये कि हमारे पास ये लेवल निकल कर आ रहा है, अगर इसे हम देखें यहाँ पर रिजेक्शन फेस किया हुआ है यहाँ पर, ठीक है, तो ध्यान रखिएगा ये पूरा का पूरा एरिया इसे हम रिमूव कर देते हैं, यहाँ पर हमें ट्रेड ही नहीं लेनी है। और अप साइड यहाँ पर अगर देखें ये, अब ध्यान रखिएगा फ्रेंड, अप साइड इस लेवल के ऊपर हम देखेंगे 945 के ऊपर हम एक्सिस जब क्लोजिंग देगा तब हम अप साइड का ट्रेड प्लान करेंगे। अब ये हमारे लिए पूरी की पूरी यहाँ पर ध्यान रखिएगा, ये पूरी की पूरी क्या है, रेंज है, ठीक है। अगर अब एक्सिस बैंक अभी यहाँ पर डाउन आता है तो यहाँ से फिर से सपोर्ट ले सकता है, सपोर्ट लेके फिर से अपसाइड का मूव दिखा सकता है, तो ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस होगा। अब अगर डाउन से अप जाता है तो ये इंपॉर्टेंट हमारे लिए रेजिस्टेंस होगा, अगर ये ब्रेक होता है तो नेक्स्ट फिर यहाँ पर ये रेजिस्टेंस होगा। तो अगर डाउन, डाउन साइड से अप साइड तरफ को मूव करता है तो ये सारे सारे हमारे पास क्या है, रेजिस्टेंस है। अगर मूव करता है अप साइड, यहाँ पर अगर गैप अप ओपन हो जाए, ठीक है, अगर यहाँ पर कहीं पर गैप अप ओपन हो जाए, गैप अप ओपन होने के बाद अगर ये मूव करते हुए अप साइड जाता है तो देखिए कहीं से भी जो है रिजेक्शन को फेस कर सकता है, रिजेक्शन फेस करके फिर से डाउन साइड का मूव दिखा सकता है। तो डाउन साइड फिर हमारे पास ये सपोर्ट होगा, नेक्स्ट फिर यहाँ पर ये सपोर्ट होगा। तो ये हमारे लिए एक बड़ी सी रेंज है, इसे ध्यान रखिएगा। अप साइड से 945 का लेवल और डाउन साइड से 932 के आसपास का लेवल। अब इसी के अंदर यहाँ पर एक्सिस जो है मूव कर सकती है। तो अब आपको देखना है कि अगर रेजिस्टेंस पर, यानी रेजिस्टेंस पर आपको कोई निगेटिव कैंडल मिल रही है तो आप डाउन साइड का ट्रेड प्लान कर सकते हैं। अगर यहाँ पर ये सपोर्ट है, अगर सपोर्ट पर कोई हैमर कैंडल मिल रही है या फिर डोजी मिल रही है और आपको लग रहा है कि यहाँ से अपसाइड का मूव दे सकते हैं, यानी प्राइस एक्शन आपको दिखा रहा है कि अपसाइड मूव मिल सकता है, तब हम यहाँ पर अपसाइड का ट्रेड प्लान कर सकते हैं एक्सिस में। यहाँ पर बात करें हम कोटेक की, तो देखिए कोटेक तो बहुत ज़्यादा डाउन आ चुका है, ठीक है। तो जो इंपॉर्टेंट लेवल्स हैं इसे हम यहाँ पर एडजस्ट कर देते हैं। तो इसके अंदर हम यहाँ पर ट्रेड प्लान नहीं करेंगे फ्रेंड, ये पूरा का पूरा वॉलेटाइल एरिया है। अप साइड से nine eighteen hundred seventy nine का लेवल, यानी कि अप साइड से nine eighteen eighteen hundred eighty का लेवल और डाउन साइड से एटीन, एटीन हंड्रेड फिफ्टी एट का लेवल, ठीक है। अभी क्या है, यहाँ पर इसके नीचे क्लोजिंग मिल चुकी है, तो जो हमें नेक्स्ट टारगेट देखने को मिलेगा तो जो नेक्स्ट टारगेट होगा डाउन साइड में, अगर यहाँ पर एटीन, एटीन फिफ्टी एट के नीचे निकलता है तो जो टारगेट होगा यहाँ पर देखिए, यहाँ पर ये सपोर्ट लिया हुआ है तो यहाँ तक का टारगेट हमें दिखा सकता है एटीन, एटीन हंड्रेड फिफ्टी का लेवल। ये हमारा नेक्स्ट टारगेट होगा। अगर ये ब्रेक होता है तो नेक्स्ट टारगेट यहाँ पर ये लेवल भी हमें देखने को मिल सकता है 1852 का लेवल। तो ये हमारे यहाँ पर नेक्स्ट टारगेट होगा।
ठीक है। तो अभी क्या है, क्लोजिंग तो हमें मिल चुकी है, ठीक है। ये सपोर्ट है, इसे ध्यान रखिएगा। अगर क्लोजिंग अगर ओपन होता है यहाँ पर तो डाउन आता है, यहाँ से सपोर्ट बना सकता है, सपोर्ट बना के थोड़ा सा मूव अपसाइड दे सकता है इस लेवल पर। अगर अप जाता है यहाँ से रिजेक्शन फेस करके फिर से डाउन साइड का मूवमेंट हमें यहाँ पर देखने को मिल सकता है कोटेक में, ठीक है। अब हम देखेंगे nifty 50 को कि nifty 50 कल किस तरह से परफॉर्म कर सकता है। सो फ्रेंड, यहाँ पर हम बात करें अब nifty 50 की, तो देखिए nifty 50 के लिए ये इंपॉर्टेंट लेवल से कल मैंने आपको बताया था कि हमारे पास क्या-क्या इंपॉर्टेंट लेवल्स हैं, ठीक है। तो ये हमारे लिए क्या था, ये मैंने आपको बताया था कि एक रेंज है सपोर्ट रेंज, अगर इसके नीचे निकलता है प्लस जो हमारा इंपॉर्टेंट लेवल है उसके नीचे क्लोजिंग प्लस 50 EMA के नीचे क्लोजिंग मिलती है, तब हम डाउन साइड का ट्रेड प्लान करेंगे। तो देखिए यहाँ पर 50 EMA के नीचे क्लोजिंग मिली, प्लस यहाँ पर अगर देखिए ये रिजेक्शन कैंडल है और यहाँ पर सपोर्ट का लेवल भी था, तो उसके नीचे क्लोजिंग मिली। तीन तीन कंफर्मेशन के बाद हमने डाउन साइड का यहाँ पर ट्रेड प्लान किया, तो जो टारगेट निकल कर आया यहाँ पर इस लेवल तक हमारा फर्स्ट टारगेट था, ये मैंने आपको टारगेट बताया था eighteen thousand seven eighteen thousand five hundred seventy का लेवल। एक छोटा सा टारगेट यहाँ पर मिला, उसके बाद मार्केट ने कंसोलिडेट किया, ठीक है, यानी कुछ टाइम स्पेंड किया, फिर से यहाँ पर डाउन साइड का मूव मिला और जो क्लोजिंग मिली हमें इतने बड़े फॉल के बाद जो क्लोजिंग मिली वो मिली है eighteen thousand three hundred ninety four के लेवल पर। अभी क्या है यहाँ पर जो इंपॉर्टेंट लेवल है इसे ध्यान रखिएगा, ये इंपॉर्टेंट लेवल है eighteen thousand three hundred fifty three का लेवल, ये सपोर्ट का लेवल है। अभी यहाँ पर क्लोजिंग मिल चुकी है तो डाउन आ सकता है यहाँ पर और यहाँ से सपोर्ट ले सकता है, ठीक है, डाउन आके यहाँ पर सपोर्ट ले सकता है फ्रेंड। तो अप साइड यहाँ पर हम कब ट्रेड को प्लान करेंगे, तो चलिए यहाँ पर हम देख लेते हैं। तो देखिए ये हमारे लिए रेंज होगी फ्लैट रेंज, क्योंकि यहाँ से सपोर्ट लिया हुआ है, ठीक है, दो बार यहाँ पर सपोर्ट लिया हुआ है, आज यहाँ पर रेजिस्टेंस फेस किया, फिर से डाउन। तो ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट लेवल होगा eighteen thousand four hundred thirty eight का लेवल, eighteen thousand four hundred thirty eight का लेवल और डाउन साइड से eighteen thousand three hundred fifty three का लेवल, ये हमारे लिए रेंज होगी। अगर अप जाता है इसके ऊपर क्लोजिंग मिलेगी eighteen thousand four hundred thirty eight के ऊपर क्लोजिंग मिलती है तब हम अपसाइड का ट्रेड प्लान करेंगे। लेकिन थोड़ा सा ध्यान रखिएगा फ्रेंड कि यहाँ से जो ट्रेंड है वो थोड़ा सा निगेटिव है, ठीक है। तो अप साइड यहाँ पर इसके ऊपर क्लोजिंग मिलेगी तब हम अपसाइड का ट्रेड प्लान कर सकते हैं, लेकिन छोटी क्वांटिटी के साथ। जो टारगेट होंगे तो यहाँ पर जो हमारे पास टारगेट होगा तो फर्स्ट टारगेट हमें इस लेवल तक देखने को मिल सकता है। तो फर्स्ट टारगेट यहाँ पर eighteen thousand five hundred twenty two का लेवल, तो इस लेवल तक हमें टारगेट दिखा सकता है nifty 50। अगर डाउन आता है, ये लेवल ब्रेक होता है, ध्यान रखिएगा eighteen thousand three hundred fifty three का लेवल, अगर ये लेवल ब्रेक होता है तो जो नेक्स्ट टारगेट होगा यहाँ पर, तो नेक्स्ट टारगेट जो हमें देखने को मिल सकता है, तो यहाँ पर ये इंपॉर्टेंट सपोर्ट, सपोर्ट का लेवल है 18,300 का लेवल, ये नेक्स्ट टारगेट होगा। अगर ये ब्रेक होता है तो नेक्स्ट टारगेट यहाँ पर फिर हमें देखने को मिल सकता है eighteen thousand two hundred fifty one का लेवल। तो ये हमारे यहाँ पर डाउन साइड के टारगेट हो गए। और ध्यान रखिएगा इतने बड़े फॉल के बाद अब मार्केट यहाँ पर कुछ टाइम स्पेंड करे, स्पेंड करने के बाद अगर इस लेवल के नीचे निकलता है, क्लोजिंग मिलती है, तब हम डाउन साइड का ट्रेड यहाँ पर प्लान कर सकते हैं, इन लेवल्स को देख सकते हैं, ठीक है। अगर डाउन आता है तो यहाँ से सपोर्ट के चांसेस दिख रहे हैं क्योंकि यहाँ से बड़ा बड़ी बाइंग आई हुई है, तो सपोर्ट बनाता है तो छोटे क्वांटिटी के साथ हम ट्रेड को प्लान करेंगे इस लेवल तक eighteen thousand four hundred thirty eight के लेवल पर, क्योंकि यहाँ से रिजेक्शन फिर से फेस करके फिर से डाउन साइड का मूव दिखा सकता है, ठीक है फ्रेंड। अप साइड यहाँ पर हमारे पास ये लेवल्स हैं, यहाँ पर मैं टारगेट लगा देती हूँ। तो ये हमारा फर्स्ट टारगेट होगा 18,522 का लेवल। नेक्स्ट टारगेट यहाँ पर ये लेवल होगा 18,570 का लेवल। तो ये हमारे यहाँ पर अप साइड के यहाँ पर टारगेट हो गए। अब हम यहाँ पर डाउन साइड के टारगेट लगा लेते हैं। तो देखिए यहाँ पर अभी ये टारगेट हमारा रह रहा है, ठीक है, 18,353 का लेवल। उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पर ये लेवल होगा और उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पर ये लेवल भी हमें दिखा सकता है डाउन साइड में। तो ये हमारे यहाँ पर अपसाइड के टारगेट हो गए फ्रेंड, और ये हमारे यहाँ पर डाउन साइड के टारगेट हो गए। अब देखते हैं मार्केट कहाँ पर ओपन होगा, कितने पॉइंट से गैप अप या गैप डाउन ओपन होता है, किस लेवल पर ओपन होता है, सपोर्ट के लेवल पर या फिर रेजिस्टेंस के लेवल पर, उसके अकॉर्डिंग हम वर्क करेंगे। और ध्यान रखिए मार्केट को थोड़ा सा समय दीजिए, यानी कि जब ओपन होता है तुरंत मत ट्रेड ले लीजिए, थोड़ा सा आप वेट करिए, वेट करिए, प्राइस एक्शन बने, यानी कि अगर आप जब बिगनर्स हैं तो जो है आप थोड़ा सा वेट करिए, वेट करिए, कोई रेंज बनाए, ठीक है, थोड़ा सा मार्केट को स्टे करने दीजिए, रेंज बनाए, प्राइस एक्शन दिखे, तब आप ट्रेड को प्लान करिए। और प्रॉपर लॉजिक के साथ ट्रेड को प्लान करिए कि अगर आपने उस ट्रेड में एंटर कर किया है तो क्यों किया है, ठीक है। तो देखते हैं कल कहाँ पर ओपन होगा, उसके अकॉर्डिंग हम वर्क करेंगे। और जो भी नए लेवल्स निकल कर आएंगे फ्रेंड्स वो मैं टेलीग्राम चैनल पर पोस्ट कर दूंगी। तो अगर अभी तक आपने टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा टेलीग्राम चैनल का, आप ज्वाइन कर सकते हैं। और सारी चीज़ें जो है learning पर्पज़ से है फ्रेंड, अगर आप अपनी learning को स्ट्रॉन्ग करना चाहते हैं तो इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye and thanks for watching.